हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ईवीएस या पर्यावरण ध्यान की क्लास में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आप जानने वाले हैं एक नदी की कहानी के बारे में। बच्चों, आप में से कुछ बच्चों ने नदियाँ देखी होंगी। क्या आप बता सकते हैं कि नदी कहाँ से निकलती है? हाँ, बहुत अच्छा, पहाड़ों से। अच्छा, पहाड़ों से निकलकर ये कहाँ तक जाती है? एक समुंदर तक। तो चलो बच्चों जानते हैं एक नदी की कहानी के बारे में। आप फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग राउंड या आसपास का पेज नंबर 106 ओपन करें और इस टॉपिक को वीडियो के साथ साथ अपनी बुक पर भी देखें। A River's Tale, एक नदी की कहानी। Look carefully at the picture of the river. नदी के चित्र को ध्यान से देखो। बच्चों यहाँ देखें, ये हैं पहाड़, माउंटेन्स। बच्चों आपको यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है? हाँ, थोड़ा सा पानी निकलता हुआ। बच्चों ये पानी आगे बढ़ गया और इसने किसका रूप ले लिया? एक रिवर या नदी का। बच्चों शुरुआत में इस नदी का पानी बिल्कुल साफ नजर आ रहा है। नदी के दोनों ओर क्या हैं? बहुत सुंदर सुंदर पेड़ हैं। और नदी में आपको क्या-क्या दिखाई दे रहा है, जरा ध्यान से देखें। हाँ, छोटी-छोटी मछलियाँ। बच्चों नदी के आसपास कुछ घर भी दिखाई दे रहे हैं। जैसे-जैसे नदी पहाड़ों से मैदानों की ओर आ रही है, आप क्या देख रहे हैं? नदी के दोनों ओर कुछ फैक्ट्रीज। बच्चों इन फैक्ट्री से निकलने वाली गंदगी को कहाँ छोड़ा गया, जरा ध्यान से देखें। हाँ, इस नदी में। नदी में इस गंदगी के मिल जाने से नदी का पानी बिल्कुल गंदा हो चुका है। अब आपको नदी में मछलियाँ भी दिखाई नहीं दे रही हैं। तो बच्चों आपने इस चित्र से जाना कि नदी पहाड़ों से जब निकलती है तो उसका पानी बिल्कुल साफ सुथरा होता है, उसमें मछलियाँ होती हैं, उसके आसपास सुंदर सुंदर पेड़ और गांव होते हैं। जैसे जैसे नदी पहाड़ों से मैदानों की ओर चलती है, उसके आसपास बहुत सारी फैक्ट्रीज बन जाती हैं और वो फैक्ट्रीज अपनी गंदगी नदी में डाल देती हैं, जिससे नदी का पानी गंदा हो जाता है। Read the words given below. नीचे दिए गए शब्दों को पढ़ो। बोट नाव, फ्लोइंग वाटर बहता पानी, ब्लू नीला, फिश मछलियाँ, वाटर प्लांट्स पानी के पौधे, रिवर नदी, फोल स्मेल बदबू, बिग शिप बड़ा जहाज, ऑयल।
तेल, रिवर बैंक्स, नदी के किनारे, फैक्ट्रीज, वॉशिंग क्लॉथ्स, कपड़े धोना, एनिमल्स, पशु, अदर वर्क, दूसरे काम, चेंज, बदलाव, सिटी, शहर। Use these words to make a story. इन शब्दों की मदद से एक कहानी लिखो। Give a title to your story also. अपनी कहानी के लिए कोई नाम भी दें। तो बच्चों, आप कोई कहानी लिखने की कोशिश करें। आपकी स्क्रीन पर एक कहानी दिखाई जा रही है, आप इसकी मदद भी ले सकते हैं। बहुत समय पहले की बात है, एक सुंदर सी नदी थी। उस नदी का पानी बिल्कुल साफ एवं नीले रंग का था। कुछ दिन बाद नदी के किनारे एक फैक्ट्री बनाई गई। फैक्ट्री के कारण नदी के किनारे धीरे-धीरे लोग रहने लगे तथा कुछ दिनों के बाद एक शहर बस गया। फैक्ट्री में सामानों को पहुंचाने के लिए जहाज भी आने लगे। कभी-कभी जहाज से तेल चूने लगता, चूने लगता मतलब रिसाव होने लगता, जो कि नदी में फैल गया। कई लोग नदी में अपने कपड़े, बर्तन आदि भी धोने लगे। लोग अपने पालतू जानवरों को भी नदी में नहलाने लगे। घरों से निकलने वाला गंदा पानी नदी में गिराया जाने लगा। फैक्ट्री से निकलने वाला कचरा भी लोग नदी में ही गिराने लगे। इन गंदगियों ने नदी को हमेशा के लिए बदल दिया। अब वो नदी एक सुंदर नदी नहीं रह गई थी। तो बच्चों, आप इस प्रकार एक कहानी लिख सकते हैं। बच्चों, आपकी हेल्प के लिए ये कहानी इंग्लिश में भी आपकी स्क्रीन पर दिखाई जा रही है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं और इसकी हेल्प लेकर एक नई कहानी लिख सकते हैं। Look at the picture and answer the following questions. चित्र को देखकर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। What is the colour of the river where it begins? जहाँ से नदी निकलना शुरू हो रही है वहाँ पानी का रंग कैसा है? तो बच्चों, कौन बताएगा? हाँ, आप बताएं। बिल्कुल ठीक, ब्लू, नीला। At some places there are many fish in the river. At others there are only a few and at some places there are dead fish. नदी में मछलियाँ कहीं ज़्यादा हैं, कहीं कम, कहीं कहीं तो मछलियाँ मरी हुई हैं। What could be the reason for this? Discuss. ऐसा क्यों हुआ होगा? चर्चा करो। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं? हाँ, जहाँ से नदी निकल रही है, वहाँ से पानी उसका बिल्कुल साफ़ सुथरा है, इसलिए वहाँ पर मछलियाँ ज़्यादा हैं। जैसे जैसे नदी आगे बढ़ने लगी तो फिर क्या हुआ? हाँ, उसमें घरों का गंदा पानी और कूड़ा करकट फेंकने लगे। फैक्ट्रियों का गंदा पानी भी उसमें डाला गया, जिससे नदी का पानी गंदा हो गया और मछलियाँ मर गईं। बच्चों, आप इन सभी जानकारियों को अपनी कॉपी पर सुंदर सुंदर करके नोट करें। इस वीडियो में इतना ही। इससे आगे की जानकारी अगली वीडियो में दी जाएगी। Have a nice day.